पूची जी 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 अनुद्राचारे जी देखिए एक चीज होती है वेग्यानिक सोच एक समय था प्राचीन समय में जब मनुश्य कपड़े भी नहीं पहनता था दीरे दीरे करके हम एवॉल्व हुए समाज बना गाउं बना शेहर बना देश बना तो वेग्यानिक सोच को तो कि आप नहीं मानते कि उसे आप माता कैने माता को तो मानते हैं आप कहते हैं कि ईशवर ने श्रिष्टि की रशना की तो फिर मैं आज हमगा इशवर को किसंने बनाया तो यह डिवेट अनंत हो जायएगी मैं सब इसका उतर ना विज्ञान के पास है अभी और ना किसी देता हूं आपको भागवत गीता में लिखा हुआ है वन विवस्था है क्या है उसको आपने समझा सुनते रही है क्या आप यह चाहते हैं कि यह ववस्था रहे आपके सवाल के दो हिस्थेए एक है कि हम पुराणी विवस्था को क्यों माने रूडी वád विवस्था के मैंने उदाहरन दिया कि जिस माने जनम दिया है ये वी तो बरसं से चली आ रही है मा की परंपरा यह मीरी मा है क्यों माने हर पुराणी को आप नकार देंगे तो राम से तो लोग नकारते हैं, तो हर चीज नकार देने से तो कुछ ना बचेगी ना, फिर हम क्यों, हमने तो महातमा गांधी को देखा ही नहीं, फिर हम भी मानने लगे नहीं, महातमा गांधी राम के कोई हुए नहीं, भाई वो तो इतिहास जो कहेगा मानना पड़ेगा, इतिहास कह रहा है ना यदि आज की इतिहास को मान रहे हैं एक नहीं मान रहे हैं यह गलत बात जी अब जाती बात पर दूसरा सवाल कीजिए मेरा बड़ा क्लियर प्रशन था कि पुरानी आप विवस्था की बात करते हैं पुरानी विवस्था तो सनातिरी जिसको समाज आप कहते हैं उसमें जातिवाद भी था लेकिन जातिवाद नहीं था सरकार जातिवाद तो नेताओं ने घुसाया है जातिया विवस्था के लिए खड़ी हैं ये सारे लोगे विवस्था ये देखो कैमरे वाली विवस्था पग है क्या इन सब के बिना आप सब के बिना यहां मंचासन हो सकता है ये विवस्था रही है ना ब्रामान कोई है नहीं छत्री कोई है नहीं ये जाती विवस्था है ब्रामान जो वेद पढ़ा है सब को जरूरत पढ़ती है ने एक व्यक्ति की तो सब के साथ कंधी से कंधा मिला कर खड़ा रहा है वो शुद्र शुद्र कोई अचूत नहीं है यदि अचूत होता तो राम पूरी बात कर लूँ यदि शुद्र अचूत होता तो राम शबरी के घर क्यों जाते और निशादराज को गले क्यों लगाते ये तो जवर्जस्ति बदणाम करने के लिए सनातन धर्म को शड़यंत्र केता है जाती को जाती वाध के नाम पर तबदिल कर दिया गया शड़यंत्र शड़यंत्र किसका था शड़यंत्र किसका है? आज तक हम उसके शिकार हैं, आज तक लड़ रहे हैं। तो तुम चारों भाई हुए ना, और चारों भाई हुए तो कौन बड़ा और कौन छोटा मिलके रहों प्यार से। तकर साब एक सवाल पूछता जाते हैं, लेकिन मेरे पास एक और आरोप है आपके होगे। आपके अधिकतर नसियते जो हैं, वो महिलाओं के लिए होती हैं। यह एक बड़ा आरोप है आपके। क्या है यह? पैन, कलम, अब बताओ, इसमें अब हमने इसको खोल दिया, आप क्या दिख रहा है? है ना, अब इसका यह हिस्सा भी दिख रहा है, जहां से लिखा जाता है। अब हमने इसको ढखकन से ढख दिया, यह देखो, अब नहीं दिख रहा है ना, अब हम ही खोल खोल के दिखाएं, और सामने वाले से कहें कि तुम अपनी सोच बदलो, तो यह कहां तक सही है। दिखो, जो हीरा होता है ना, हीरे की दुकान में हीरा अंदर होता है, और जो सरीया होता है, वो दुकान में बाहर पड़ा रहता है। लड़के तो सरिया की तरह हैं जबकि बेटियां हीरे की तरह हैं हीरे की कीमत जादा होती है इसलिए हीरे को समहाल कर रखा जाता है संजो की रखा जाता है हमने तो बाप दादों से यही सुना है कि बेटियां दौनों कुलों का कल्यान करती है माता के कुल का और पिता के कुल क और वहां ससर और सास और पती के कुल का तो दौनों कोलों की जिम्मेदारी बेटी के उपर है तो बेटे से ज़्यादा जिम्मेदार कौन हुई बेटी हुई तो ज़्यादा जिम्मेदार है आप उनके कपड़ों पर विवाहा पर यहां तक कि उनके हनिमून पर भी आजकल आप बोलते हैं और ठिपनी करते हैं और आपकी सोच को फिर एक बड़ा वर्ग है वो पूरी श्वादी बताता है वीडियो भी यह मैं दिखा सकता हूं आपको आप दिखाए बिलकुल दिखाए लेकर वीडियो के पर पास सेकेंड की है दस सेकेंड की उसका पूर आगे पीछे तो सुनिये चुन लेते हैं हां बिलकुल पहले के लोग पती-पतनी पहले के लोग शादी होती थी तो साधी के बाद सबसे पहले घर में सत्तनारण भगवान की कछा होती थी पूजा पार्ट होती थी आजकल तो साधी हुई और ही टिकेट हो जाती है घूमने की वहां जाएंगे वहां यह मूवी देखेंगे यह पिक्चर देखेंगे यहां घूमेंगे उस पार्क मैं से बताइए महाराज जी साधी करना बहुत आवश्यक है और साधी के वाद आपकी जो रीती रिवाज हैं हमने पुरानी रीतियां द में कुल देवता इस्थान देवता अग्राम देवता को प्रणाम होता है फिर आप जाएए इंज्वाए करिए कोई रोक थोड़ी रहा है पर एक मर्यादा है आज की नोगी नोगी आपकी बात ठीक है आपकी बात बिल्कुल ठीक है मैं क्यों पाबंदी लगाउंगा मैं जाइए आज की चमक में मत जाइए जाइए लेकिन अपने संसकारों आप मॉडल बनिये आप 21 सदी में तो हैं लेकिन संसकारों को भूला कर क्या पाओगे आप आगे बढ़ेंगे संसकारों को लेकर तो कल आपके बच्चों को संसकार दे पाएंगे जब आज आप ऐसे हैं स झाल झाल